नमस्कार। हमारे दादा परदादा के ज़माने से चला आ रहा एक ऐसा ब्रांड जिसे आज हम और हमारे बच्चे भी यूज़ कर रहे हैं। लगभग 130 साल पुराना ब्रांड जिसने मार्केट में अपना दबदबा कायम किया हुआ है। आज हम जानेंगे कैसे एक वैद्य ने छोटे से क्लिनिक से अरबों रुपए का साम्राज्य खड़ा किया। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं Dabur की, लेकिन उससे पहले मैं एक बात कहना चाहूँगी कि इस वीडियो को आप अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा ताकि ये कहानी देश के कोने-कोने में पहुंचे। तो हम शुरू करते हैं Dabur के सफल होने की कहानी। दोस्तों, बात शुरू होती है कलकत्ता से, जहां पर एक छोटे से क्लिनिक में वैद्य आसपास के लोगों का नेचुरल तरीके से इलाज करते थे। उनकी दवाइयाँ लोगों को बहुत पसंद आती थी। उनका नाम था एस के बर्मन। अठारह सौ चौरासी से उन्होंने उसी क्लिनिक से लोगों को आयुर्वेदिक दवाइयाँ देनी शुरू की, जिससे लोगों को बहुत फ़ायदा मिला। लोग उन्हें डॉक्टर बर्मन कहकर पुकारने लगे। उन्होंने अपने ब्रांड का नाम Dabur रखा, जो कि डॉक्टर के डा से और बर्मन के बर से मिलकर बना है। साल 1907 में Dabur के लिए एक बुरी खबर थी। उसके जनन डॉक्टर बर्मन की डेथ हो गई और सारा कार्यभार उनके बेटे के कंधों पर आ गया। उनके बेटे ने कारोबार बखूबी संभाला और कंपनी को नई ऊंचाइयों के मुकाम तक पहुंचाया। 1919 में एक पहली रिसर्च लैब खोली गई, जिसमें नई-नई तरह के इनोवेशन किए जाने लगे। 1920 में दो मैन्युफैक्चरिंग प्लांट खोले गए, नरेंद्रपुर और देवघर। देवघर के Dabur plant की वजह से वहां के एरिया को Dabur ग्राम भी कहा जाने लगा। 1940 में Dabur ने अपना पहला packing product Dabur Amla hair oil launch किया, जो कि लोगों में बहुत पॉपुलर हो गया। इसके बाद Dabur chyawanprash, लाल दंत मंजन, हाजमोला इत्यादि कई प्रोडक्ट मार्केट में उतारे। 1972 में Dabur family ने अपना बिजनेस दिल्ली शिफ्ट करने का सोचा। उन्नीस सौ उनासी में साहिबाबाद में नई फैक्ट्री खोली गई और खोल दिया गया Dabur research and development centre यानी DRDC। उन्नीस सौ तिरानवे में एक हेल्थ केयर सेंटर हिमाचल में खोला गया, जहां पर कैंसर के पीड़ितों का इलाज किया जाने लगा। उन्नीस सौ अट्ठानवे में कंपनी ने बड़ी-बड़ी पोस्ट पर कई प्रोफेशनल हायर किए और आगे चलकर कंपनी का सारा काम उन्हीं के हाथों में सौंप दिया, जिससे कंपनी काफ़ी ग्रो करने लगी। 2013 में कंपनी की वैल्यूएशन 5 बिलियन डॉलर की हो गई और आज कंपनी के 250 से अधिक प्रोडक्ट मार्केट में हैं और कंपनी का रेवेन्यू 10,000 करोड़ से भी ज़्यादा है। तो देखा दोस्तों, Dabur की सफलता के पीछे सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर बर्मन की मेहनत थी, क्योंकि सफलता का कोई शॉर्टकट नहीं होता। मैं ऐसी motivational story सुनकर बहुत मोटिवेट होती हूँ। अगर आप भी मेरी इस स्टोरी से थोड़ा मोटिवेट हुए हों तो प्लीज़ इसे शेयर और लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि इससे हमें भी मोटिवेशन मिलता है।